नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है history NTA UGC NET JRF part 273 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्न में से किस सूफी संत के विचारों को सिखों के धर्म ग्रंथ आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? तो किस सूफी संत के विचारों को आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? तो वो सूफी संत का नाम है फरीदुद्दीन गज ए शंकर, फरीदुद्दीन गज ए शंकर। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन से सूफी संत महबूब ए इलाही के नाम से जाने जाते थे? तो महबूब ए इलाही के नाम से जाने जाते थे, उस सूफी संत का नाम बताना है। तो उनका नाम था शेख निजामुद्दीन औलिया, शेख निजामुद्दीन औलिया। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? किसे जो है शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? तो ये प्रदान की गई थी शेख सलीम चिश्ती को, शेख सलीम चिश्ती को। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस किस चिश्ती संत को चिराग ए दिल्ली कहा जाता था? चिराग ए दिल्ली, तो वो थे नसरुद्दीन को। आंसर होगा डी, नसरुद्दीन महमूद। इनका पूरा नाम था शेख नसरुद्दीन महमूद। इनको जो है चिराग ए दिल्ली अर्थात दिल्ली के चिराग के नाम से प्रसिद्ध थे ये। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारतीय इतिहास में सूफीवाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें से कौन सा कथन सही ये ढूंढना है। पहला दिया शेख अहमद सरहिंदी इब्राहिम लोदी के समकालीन थे, ये गलत है। दूसरा इसमें शेख नसरुद्दीन चिराग दिल्ली शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे, ये तो सही है, दूसरा इसमें सही है। तीसरा दिया है औरंगजेब शेख सलीम चिश्ती के समकालीन था, ये गलत है। चौथा है भारत में सूफियों की कादरी पद्धति सबसे पहले शेख नियामतुल्ला और मखदूम मोहम्मद जिलानी द्वारा लागू की गई थी, ये सही है। यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा डी, दो और चार इसमें सही है।
क्वेश्चन नंबर छः है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ये किससे किससे संबंधित है? ये चिश्तिया शाखा से। शेख अहमद सरहिंदी ये किससे थे? तो ये थे नक्शबंदी से। दारा शिकोह, दारा शिकोह किससे संबंधित था? तो ये था कादिरिया से। शेख शिहाबुद्दीन ये थे सुहरावर्दिया से। यानी कि इसका आंसर देखा जाए तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिलों में कौन संगीत के विरुद्ध था? कौन जो है इसमें संगीत के विरुद्ध था? तो ये था नक्शबंदिया। नक्शबंदिया जो संगीत के विरुद्ध थे इसमें। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित संतों में से कौन सूफी थे? कौन सूफी थे? रहीम ये सूफी नहीं थे, निजामुद्दीन औलिया ये सूफी संत थे, मोइनुद्दीन चिश्ती ये भी सूफी संत थे, रस खान ये सूफी नहीं थे। यानी दो और तीन इसमें सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित युग्मों में से गलत युग्म को पहचानिए। निम्नलिखित युग्मों में से गलत युग्मों को पहचानिए, इसमें कौन सा युग्म गलत है? तो इसका आंसर होगा सी, औलिया मध्य प्रदेश ये गलत है, यानी आंसर इसका सी होगा। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन एक भक्ति आंदोलन से जुड़ा नहीं है? कौन जो है इसमें एक भक्ति आंदोलन से जुड़ा नहीं है? तो वह है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो जो भक्ति आंदोलन से नहीं जुड़े थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित सूफियों में से किसने कृष्ण को औलिया के रूप में माना? कृष्ण को औलिया के रूप में किसने माना था सूफियों में से? तो ये माने थे मोह-, शाह मोहम्मद गौस। शाह मोहम्मद गौस ये सत्तारी सिलसिले से संबंधित थे ये। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से किसका संबंध सूफीवाद से नहीं है? किसका संबंध जो है सूफीवाद से नहीं है? तो ये उलेमा का संबंध जो है सूफीवाद से नहीं है। इसके अलावा खानका, शेख सवा ये सब सूफी से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शेख बहाउद्दीन जकारिया किस संप्रदाय के थे? तो शेख बहाउद्दीन जकारिया जो है ये किस संप्रदाय के थे? तो ये थे सोहरावर्दी संप्रदाय के, यानी आंसर होगा ए, सोहरावर्दी संप्रदाय। क्वेश्चन नंबर चौदह है, बारह मासा की रचना किसने की? तो बारह मासा की रचना की थी किसने? तो ये की थी रसखान ने। रसखान ने जो है बारह मासा की रचना की थी।
सॉरी, इसका आंसर रसखान नहीं होगा, इसका आंसर होगा मलिक मोहम्मद जायसी। बारह मासा की रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी। इसका आंसर सी होगा, मलिक मोहम्मद जायसी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना है। ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की क्या भावना है? तो इनकी भावना है कि इस दिन ईसा पुनर्जीवित हुए थे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली की मजार पर मेला लगता है। यानी हर साल जो है सूफी संत जिनका नाम है हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है। कहाँ पर ये मेला लगता है इसमें पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर होगा सी, देवा शरीफ में। तो देवा शरीफ कहाँ पड़ता है? तो देवा शरीफ ये जो है उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिला है, वहाँ से लगभग बारह किलोमीटर दूरी पर देवा शरीफ प्रसिद्ध है और इनकी मज़ार है हाजी वारिस अली शाह की, जहाँ पर हर साल मेला लगता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ईसाइयों का गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है? तो ईसाइयों का गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है? तो इसको मनाए जाने का कारण है कि ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था। ईसा मसीह को जो है सूली पर चढ़ाया गया था और इसी यानी गुड फ्राइडे ईसा मसीह के शहीदी दिवस के रूप में ईसाइयों द्वारा मनाया जाता है। अगर बाइबिल के अनुसार देखें तो बाइबिल के अनुसार ईसा मसीह को शुक्रवार के दिन ही फांसी दी गई थी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, कौन सा ईसाई संत पशु पक्षियों से प्रेम के लिए विख्यात है? तो ईसाई संत का नाम पूछ रहा है, तो इस ईसाई संत का नाम था असीसी के संत फ्रांसिस। असीसी के संत जो है फ्रांसिस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः थे। तो मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः थे ये, ये थे चगताई तुर्क। कौन थे? चगताई तुर्क। क्वेश्चन नंबर बीस है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में एक आलम खान। आलम खान क्या थे ये? तो ये थे इब्राहिम लोदी के संबंधी थे तथा वह दिल्ली के राज सिंहासन के दावेदार थे। दिल्ली के राज सिंहासन के दावेदार थे। इसका आंसर ए सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 21 है, किस मुगल शासक ने भारत में आटोमन युद्ध पद्धति को अपनाया था? ऑटोमन, तो ऑटोमन युद्ध पद्धति को अपनाया था, उस मुगल शासक का नाम पूछ रहा है, तो वो था बाबर। आंसर होगा सी, बाबर। क्वेश्चन नंबर 22 है, इनमें से किसने बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित किया था? तो सर ए पुल का युद्ध हुआ था 1501 ईस्वी में, जिसमें बाबर की हार हुई थी। तो किसने हराया था ये पूछ रहा है इसमें, तो वो थे सैबानी खां। आंसर होगा बी, सैबानी खां। क्वेश्चन नंबर 23 है, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो उसकी सैन्य कुशलता थी। आंसर होगा बी, उसकी सैन्य कुशलता। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो है पानीपत का प्रथम युद्ध सही है, 1526 में हुआ था। खानवा का युद्ध 1527 में भी सही है। घाघरा का युद्ध 1529 में भी सही है। चंदेरी का युद्ध 1530 में नहीं हुआ था, ये हुआ था कब? 1528 ईस्वी में, यानी इसमें डी आंसर सही है क्योंकि सुमेलित वाला नहीं पूछा है ये। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, निम्नलिखित में से किस युद्ध में एक पक्ष द्वारा प्रथम बार तोपों का उपयोग किया गया था? तो प्रथम बार तोपों का युद्ध प्रयोग किया गया था किस युद्ध में? तो वह युद्ध था पानीपत का प्रथम युद्ध, जो 21 अप्रैल 1526 को लड़ा गया था, जिसमें बाबर ने तोपों का प्रयोग किया था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।